गुड मॉर्निंग दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो नवीनतम जिलों पर आधारित हमारे वन-लाइनर जो है क्वेश्चन चल रहे हैं। सभी साथी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और PRATAP CLASSES के टेलीग्राम को भी ज्वाइन करें। यूट्यूब है PRATAP CLASSES और टेलीग्राम भी PRATAP CLASSES के नाम पे है और ऐप भी PRATAP CLASSES के नाम पर है। तो सभी साथी PRATAP CLASSES पर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको जो है notification, new notification, question, current की पीडीएफ सब मिलती है। देखिए आज के प्रश्नों की हम बात करें, इससे पहले सभी साथी लाइक कर दीजिए वीडियो को। पहला प्रश्न है हमारा कि अनूपगढ़ जिले का प्राचीन नाम क्या है? चुंगेर। अनूपगढ़ जिले का प्राचीन नाम है चुंगेर। तो अनूपगढ़ जिले में एक तो घग्गर का मैदान के अंदर आ जाएगा अनूपगढ़, ये याद रखना है, ठीक है। अनूपगढ़ जिले का प्राचीन नाम है चुंगेर, ठीक है। फिर बात करें उपकेश पाटन। उपकेश पाटन या राजस्थान का भुवनेश्वर किसे कहा जाता है? ओसिया को कहा जाता है। और ये ओसिया है कहाँ पे? जोधपुर ग्रामीण केंद्र है, ये आपको याद रखना है, कहाँ पे है? जोधपुर ग्रामीण केंद्र। फिर राजस्थान की उपकाशी के नाम से किसे जाना जाता है? तो डीडवाना कुचामन को जाना जाता है। राजस्थान की उपकाशी के नाम से डीडवाना कुचामन जिले को जाना जाता है। फिर बात करेंगे कि मारवाड़ का लघु माउंट किसे कहते हैं? मारवाड़ का लघु माउंट पिपलूद को कहते हैं। ये पिपलूद स्थान कहाँ पे है? बालोतरा जिला के अंदर। मारवाड़ का लघु माउंट किसे कहते हैं? पिपलूद बालोतरा को। अच्छा प्रश्न और एग्जाम में पूछा जा सकता है। नीम का थाना व डीडवाना कुचामन किस प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? तो ये बागड़ प्रदेश के अंदर। किसके अंदर? बागड़ प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो वैसे तो नीम का थाना हम शेखावाटी प्रदेश के अंदर कह सकते हैं, लेकिन प्रदेश की बात करें तो बागड़ प्रदेश के अंदर आ जाएगा। फिर हम बात करें सांचौर की बात करें तो ये गोड़वाड़ प्रदेश में आता है। सूरसेन या मत्स्य संघ की बात करें या विराट की बात करें तो ये डींग पहले भरतपुर आता था, अब डींग जिला भी आएगा और कोटपूतली तिजारा भी आएगा, ठीक है। आपसे पूछ ले कि निम्न में से सूरसेन या मत्स्य संघ में शामिल है, तो ये याद रखना है आपको। फिर खेराड़ या माल खेराड़ के अंदर शाहपुरा जिला आ जाएगा। तो ये शब्दावलियाँ आपसे पूछी जा सकती है कि सूरसेन के अंतर्गत या मत्स्य संघ के अंतर्गत कौन सा जिला शामिल है या खेराड़ क्षेत्र के अंदर कौन सा जिला है। तो आपको न्यूनतम अगर क्वेश्चन बनेंगे तो न्यूनतम जिले के आधारित इस प्रकार बनेंगे। फिर हम बात करेंगे कुछ चोटियां हैं जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे लोहागल व भोजगढ़ की चोटियां किस जिले में है। जैसे लोहागल व भोज, लोहा और भोज कहाँ पे है? नीम का थाना जिला। कहाँ पे है? नीम का थाना जिले के अंदर है। लोहागल चोटी की बात करें तो एक हज़ार इक्यावन मीटर है और भोजगढ़ चोटी की ऊंचाई है नौ सौ सत्तानवे मीटर। अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में छप सकता है कि निम्न में से लोहागल व भोजगढ़ की चोटियां किस जिले में है? नीम का थाना। फिर हम बात करेंगे खो पर्वत चोटी। आपने बहुत याद की होगी कि खो पर्वत चोटी राजस्थान की किस जिले में है, तो आपने जयपुर पढ़ा, लेकिन अब ये कहाँ पे है? जयपुर ग्रामीण के अंदर आ गई है खो चोटी, नौ सौ बीस मीटर इसकी ऊंचाई है।
फिर हम बात करें, एक चोटी है बरवाड़ा की, बरवाड़ा की चोटी है 786 मीटर है, ये भी कहाँ पे है? जयपुर के अंदर है, दोनों याद रखनी है आपको। फिर हम बात करेंगे विराट चोटी राजस्थान के किस जिले में है? तो विराट 704 मीटर ऊंची चोटी ये है कोटपूतली बहरोड जिले के अंदर, याद रखना है आपको। फिर हम बात करेंगे टोडगढ़ पर्वत चोटी की बात करें तो ये है ब्यावर जिले के अंदर, याद रखना है। टोडगढ़ पर्वत चोटी है ब्यावर जिले के अंदर है, 934 या आपको मिल सकता है 933, ठीक है। तो याद रखना है टोडगढ़ पर्वत चोटी है ब्यावर जिले के अंदर है, 934 या 933 मीटर ऊंची है। फिर एक शब्द आता है कि लसाड़िया का पठार कहाँ पे है? तो लसाड़िया का पठार अब आपको याद रखना है कि सलूम्बर जिले की जयसमंद झील के पूर्वी भाग में फैले कटे फटे पठार को क्या कहते हैं? लसाड़िया का पठार कहते हैं। तो सलूम्बर याद रखना है, यहाँ पे सलूम्बर जिले की जयसमंद झील के पूर्वी भाग में फैले कटे फटे पठार को लसाड़िया का पठार कहा जाता है। फिर हम बात करें कि अनूपगढ़ में मिट्टी पाई जाती है, अनूपगढ़ जिले में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं साइरोजेम्स और रेवेरिना। ये जो है रेवेरिना आपको पता है अनूपगढ़ और बीकानेर में पाई जाती है। तो अनूपगढ़ में आपको याद रखना, आपसे पूछा जाए कि रेवेरिना मिट्टी पाई जाती है नवीनतम जिलों पर आधारित, तो अनूपगढ़ आ जाएगा। फिर बात करें खेरथल, तिजारा, डींग, गंगापुर सिटी, कोटपूतली बहरोड, जयपुर ग्रामीण, यहाँ पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? यहाँ पे हम बात करें तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाएगी, ठीक है। खेरथल, तिजारा, डींग, गंगापुर सिटी, कोटपूतली बहरोड और जयपुर ग्रामीण, क्योंकि ये आसपास के क्षेत्र है, तो यहाँ पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, याद रखना आपको, ठीक है। फिर हम बात करें शाहपुरा, सलूम्बर, फिर हम बात करें जयपुर ग्रामीण, यहाँ पे पीली भूरी मिट्टी पाई जाती है। एक तो शाहपुरा के अंदर, सलूम्बर के अंदर और जयपुर ग्रामीण जिले में आपसे पूछा जाए तो पीली भूरी मिट्टी पाई जाती है। फिर आपसे पूछ ले कि कैल्सी ब्राउन मिट्टी कहाँ पाई जाती है? फलोदी जिले के अंदर, यहाँ से प्रश्न बनेगा, ठीक है। तो जोधपुर ग्रामीण भी दिया जा सकता है, तो आपको याद रखना है कि कैल्सी ब्राउन मृदी की मृदा की बात करें तो फलोदी भी आ जाएगा, जोधपुर आ जाएगा, जोधपुर ग्रामीण आ जाएगा, इस प्रकार सारे जाएंगे, ठीक है। आगे हम बात करते हैं जलवायु प्रदेश की, जहां से प्रश्न बन सकता है। जलवायु प्रदेश की हम बात करें तो जलवायु प्रदेश के अंदर हम चार जो पढ़ेंगे, मौसम, भारतीय मौसम विभाग के द्वारा जो जलवायु प्रदेश का विभाजन किया गया है, शुष्क मरुस्थल, अर्ध शुष्क, उप आर्द्र और अति आर्द्र। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे कोपेन के और थार्नवेट के और ट्रिवाथरा के। आज हम बात करेंगे ओनली भारतीय मौसम विभाग के अनुसार। पहले हम बात करें शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश, जलवायु प्रदेश की हम बात करें तो इसमें कौन कौन से जिले आ जाते हैं? अनूपगढ़ आ जाता है, फिलौदी आ जाता है।
जो नवीनतम जिले हैं उन्हें पहले लिखे हैं, तो दोनों याद रखने हैं। आपसे पूछा जाए कि अनूपगढ़ व फलोदी जो है किस मरुस्थलीय प्रदेश में आएंगे जलवायु में, तो शुष्क मरुस्थलीय जलवायु प्रदेश के अंदर आएंगे। जैसे जैसलमेर है, पश्चिम बीकानेर आएगा, उत्तर का बाड़मेर आएगा और दक्षिण का गंगानगर, दक्षिण जो गंगानगर का दक्षिण साइड आएगा, बाड़मेर का उत्तर साइड आएगा। और यहाँ पे आपसे पूछ ले कि कौन सी मिट्टी पाई जाती है, एंटीसोल, जो मिट्टी के प्रकार है, वैज्ञानिक नाम है एंटीसोल मृदा पाई जाती है शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश में, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिर हम बात करेंगे अर्ध शुष्क या जिसे कहते हैं स्टेपी जलवायु प्रकार की प्रदेश की जो है, यहाँ पे बात करें तो बाड़मेर, ठीक है, यहाँ पे बाड़मेर, फिर बालोतरा, सांचौर, जालोर, जोधपुर ग्रामीण, सीकर, जोधपुर, नीम का थाना, झुंझुनू, पाली, नागौर, डीडवाना, कुचामन, चूरू, हनुमानगढ़, उत्तरी श्री गंगानगर व पूर्वी बीकानेर। तो याद रखें नवीनतम जिले आपसे पूछ ले कि नीम का थाना जिला किस जलवायु प्रदेश में आता है, अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु प्रदेश के अंदर। आपसे पूछ ले सांचौर है, बालोतरा है, जोधपुर ग्रामीण है, तो ये आपसे पूछ ले जैसे डीडवाना कुचामन है, तो ये किस में आ जाएंगे, अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु प्रदेश में आ जाएंगे। और अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु प्रदेश में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, एरिडिसोल मिट्टी पाई जाती है। याद रखना ये एग्जाम में सीधा का सीधा पूछा जाता है कि एरिडिसोल मृदा किस जलवायु प्रदेश में पाई जाती है, अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश में। फिर हम बात करेंगे उप आर्द्र शुष्क जलवायु प्रदेश, ठीक है, यहाँ पे देखिए जयपुर ग्रामीण, दूदू जिला, कोटपूतली बहरोड, खैरथल तिजारा, डींग, केकड़ी, ब्यावर, शाहपुरा, अलवर, भरतपुर, दौसा, टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा, पाली और टोंक, ठीक है, तो ये टोंक दो बारी आ गया। तो यहाँ पे नवीनतम जिलों की बात करें, आपसे पूछ ले कि दूदू जिला या कोटपूतली बहरोड जिला किस जलवायु प्रदेश में आता है, उप आर्द्र शुष्क जलवायु प्रदेश में। जयपुर ग्रामीण, दूदू, कोटपूतली बहरोड, खैरथल तिजारा, डीग, केकड़ी, ब्यावर, शाहपुरा, अलवर, भरतपुर, दौसा, टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा। और यहाँ पे मिट्टी आपसे पूछ ले कि उप आर्द्र शुष्क जलवायु प्रदेश में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो एल्फीसोल मृदा, ठीक है, कौन सी, एल्फीसोल। इससे ज्यादा प्रश्न इसमें नहीं पूछा जाता है। फिर हम बात करेंगे लास्ट आर्द्र जलवायु प्रदेश। यहाँ पे देखिए गंगापुर सिटी, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, राजसमंद और सिरोही। तो आर्द्र जलवायु प्रदेश में नवीनतम जिले की बात करें तो कौन सा जिला शामिल हो जाएगा इसमें, गंगापुर सिटी इसमें शामिल हो जाएगा। इसमें बात करें तो इनसेप्टी सोल मृदा पाई जाती है, ये याद रखना है, ठीक है, इनसेप्टी सोल मृदा पाई जाती है। फिर हम बात करेंगे अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंदर सलूम्बर एक ही जिला आएगा, याद रखना आपको। अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में नवीनतम जिले की बात करेंगे, आपसे पूछ ले कि सलूम्बर जिला निम्न में से शामिल है, तो अति आर्द्र जलवायु में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बारा, झालावाड़ में माउंट आबू। यहाँ पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है, एक तो वर्टिसोल, वर्टिसोल यानी काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा डाटा मैंने आपको तैयार करके दिया है, मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर कोई क्वेश्चन जाएगा। अगर नवीनतम जिलों पर आधारित जलवायु प्रदेश में क्वेश्चन पूछेगा तो सीधा पूछेगा कि निम्न में से अति आर्द्र जलवायु प्रदेश का जिला है, ठीक है, नवीनतम देगा तो पूरी डिटेल मैंने आपको बता दी, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। इससे पहले मैंने आपको ये थोड़ी सी डिटेल बताई कि अनूपगढ़ जिले का प्राचीन नाम क्या है और क्या कहते हैं इसको, और कुछ चोटियां बताई जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। सभी साथी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन का घंटा जरूर दबाएं, ताकि आपको जैसे ही वीडियो हम अपलोड करें आपके पास पहुंच पाए। इसकी पीडीएफ जैसे ही मैं सौ क्वेश्चन इकट्ठे होंगे मैं PRATAP CLASSES के टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दूंगा, बाद में चाहे आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो, लेकिन आप साथ साथ में रिवीजन करोगे तो बहुत अच्छा याद हो जाएगा। क्योंकि आगामी जो भी है पशुचर भर्ती है, एलडीसी की है, पटवार की है, महिला पर्यवेक्षक की है, छात्रावास अधीक्षक की है, तो यहाँ पे जो है उन्होंने कहा था कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने कहा कि अब नवीनतम जिलों पर आधारित क्या आएंगे क्वेश्चन आएंगे, तो देखेंगे। तो हम जो है निचोड़ निकाल रहे हैं, हमारे साथ डेली पढ़ते रहिए, ठीक है। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में।